नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। Supreme Court, collegium system, ये दोनों एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं, यानी कि जजों की नियुक्ति जज ही करेंगे, ये व्यवस्था दुनिया के किसी लोकतंत्र में है तो वो सिर्फ हिंदुस्तान के अंदर है। लेकिन ये व्यवस्था ज्यादा दिनों तक चलने वाली नहीं है, क्योंकि मोदी सरकार इस पर पूरी तरीके से सख्त रुख अपनाए हुए है। अभी तक जो भी मामले पेंडिंग पड़े हैं जजों की नियुक्ति को लेकर, उसमें Supreme Court में पिछले दिनों सुनवाई भी हुई और Supreme Court में सुनवाई के दौरान सरकार को निर्देश दिया गया कि जिन जजों के नियुक्ति के लिए नाम की सिफारिश की गई है उस पर अंतिम मुहर लगाएं, उनके लिए नोटिफिकेशन जारी करें और उनको नियुक्ति पत्र दें। लेकिन फिर भी Supreme Court में जो कॉलेजियम व्यवस्था है उसमें सुधार की गुंजाइश बची हुई है और इस पर एक लंबा डिबेट चल रहा है। लेकिन फिर भी इस बीच कानून मंत्री Kiren Rijiju ने सख्त निर्देश दिए हैं और एक चिट्ठी भेजी है सीजेआई चंद्रचूड़ के पास। उस चिट्ठी में साफ तौर पर लिखा हुआ है कि कॉलेजियम व्यवस्था में सुधार होना चाहिए और जज जो जज की नियुक्ति करते हैं, जो लिस्ट तैयार करते हैं, उसके शॉर्ट लिस्टिंग के प्रोसेस जो है उसमें सरकार का एक नॉमिनी होना चाहिए, यानी सरकार का एक प्रतिनिधि होना चाहिए। सरकार नॉमिनेट करके किसी को बताएगी कि ये जो प्रोसीडिंग है इसमें, जिसमें जजों की शॉर्टलिस्टिंग की जाती है कि कौन हाई कोर्ट में जाएंगे, किस हाई कोर्ट के जज को Supreme Court में लाया जाएगा या कौन सा वकील डायरेक्ट Supreme Court में नियुक्त होगा, ये जो शॉर्टलिस्ट करने की प्रोसेस है, प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया में सरकार की भूमिका होनी चाहिए, क्योंकि ये विवाद अब लंबा चलता जा रहा है। एक तरफ Supreme Court सख्त रवैया अपना रही है कि हम इसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप होने नहीं देंगे, जबकि दूसरी तरफ सरकार अलग-अलग तर्कों के साथ बता रही है कि कॉलेजियम सिस्टम फेल है, कॉलेजियम सिस्टम संविधान के अनुकूल ही नहीं है। क्योंकि पिछले दिनों Kiren Rijiju ने Rajya Sabha में यह बात कही थी। Rajya Sabha में जब इस मुद्दे को गरमाया गया और कांग्रेस ने इसे राजनीतिक मोड़ देने की कोशिश की, तो Kiren Rijiju ने साफ तौर पर कहा कि जिस न्यायपालिका में नियुक्ति को लेकर इतना विवाद चल रहा है उसमें पहले से व्यवस्थाएं क्या थी और उस व्यवस्था के बदले ये व्यवस्था क्यों लाई गई और किस नियम के तहत लाई गई, ये भी एक छुपा हुआ तथ्य है। क्योंकि 2014 में ये लाया गया था कि नेशनल स्तर पर एग्जामिनेशन के थ्रू जजों की नियुक्ति होगी। NJAC की बात हुई थी, NJAC एक्ट भी लाया गया और ये कांग्रेस के समय ही इसका ड्राफ्ट तैयार हो रहा था, लेकिन उस समय कांग्रेस की सरकार थी तो कांग्रेस NJAC के पक्ष में थी। उसके बाद मोदी सरकार ने NJAC एक्ट लाया और NJAC एक्ट में जब सुधार की बात हुई तो कांग्रेस इसके साथ खड़ी थी और कांग्रेस के कई नेता सरकार के समर्थन में थे। कम्युनिस्ट पार्टी भी सरकार का साथ दे रही थी क्योंकि उसे भी इस प्रोसेस से परेशानी है कि न्यायपालिका को इतनी भी स्वतंत्रता नहीं दी जानी चाहिए कि वो हमेशा संसद के ऊपर हावी रहे। उसी तरीके से जब NJAC कोर्ट में गया, यानी कि Supreme Court ने इसके ऊपर सुनवाई की, तो इसे बेसिक स्ट्रक्चर में छेड़छाड़ का मुद्दा बता दिया और फिर इसके बाद उन्होंने इस एक्ट को ही खारिज कर दिया और कॉलेजियम व्यवस्था के तहत जजों की नियुक्ति की बात की। लेकिन कॉलेजियम व्यवस्था जो लाई गई है वो संविधान के किस अनुच्छेद के तहत है, ये Kiren Rijiju ने पूछा था, क्योंकि संविधान में जजों की नियुक्ति की बात की गई है, कैसे नियुक्ति होंगे, उनके क्वालिफिकेशन क्या होंगे, ये सारी बातें की गई है। लेकिन नियुक्ति की बात में तो सिर्फ यही कहा गया है कि प्रेसिडेंट नियुक्त करेंगे, ऐसा नहीं कहा गया है कि जज एक लिस्ट बनाएंगे और वही इस प्रक्रिया का हिस्सा होंगे और वो जो शॉर्ट लिस्ट करके भेजेंगे उसी पर प्रेसिडेंट मुहर लगा देंगे। क्योंकि ये जो नोटिफिकेशन सरकार और प्रेसिडेंट की बात होती है तो जितने भी तरह की नियुक्तियां होती है या मंत्री पद के शपथ की बात ही क्यों ना हो, जितनी भी तरह की नियुक्तियां होती है जिसमें राष्ट्रपति का अधिकार होता है उसमें कैबिनेट का भी अनुशंसा की बात होती है। इसमें तो कैबिनेट या सरकार या लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई व्यवस्था कुछ मायने ही नहीं रखता है। इसमें तो सिर्फ और सिर्फ कुछ जज मिलकर जजों की नियुक्ति करते हैं। यह विवाद बहुत तेजी से बढ़ा और फिर पिछले दिनों दो तीन बार वाइस प्रेसिडेंट Jagdeep Dhankhar ने इस मुद्दे में कुछ बोला। उन्होंने कहा जो पिछली बार कि लक्ष्मण रेखा पार नहीं करना चाहिए जजों को, Supreme Court को, और इसलिए कॉलेजियम व्यवस्था जो है वो परंपरागत तरीके से ऐसी व्यवस्था है जिसमें जुडिशियरी में जजों के वर्चस्व को स्थापित करने की कोशिश की गई है। यही नहीं, उन्होंने पिछले दिनों यह भी कहा कि जिस बेसिक स्ट्रक्चर की बात की जाती है वो बेसिक स्ट्रक्चर की परिभाषा तय होनी चाहिए। यह बताया जाना चाहिए कि जो बेसिक स्ट्रक्चर की बात पहले केशवानंद भारती वाले मामले में आया था, क्या उसी की बात कर रहे हैं? क्योंकि अगर उस मामले की बात करें जिस पर बेसिक स्ट्रक्चर टिका हुआ है, जिसको Supreme Court अपने फैसले में हमेशा जिक्र करता है कि जो संविधान के आधारभूत संरचना है उससे छेड़छाड़ नहीं की जा सकती, यानी बेसिक स्ट्रक्चर को उसी तरीके से रखा जा सकता है। हाँ, यह भी है कि संविधान बदला जा सकता है। संविधान बनाई गई थी संविधान समिति द्वारा, संविधान समिति भी संसद के चुने हुए सदस्यों में से थे और संसद के सदस्य ही संविधान समिति का निर्माण भी किए थे, इसलिए संसद सुप्रीम है और अगर संसद चाहे तो नए संविधान का निर्माण कर सकती है। लेकिन इस संविधान में संशोधन के तहत देखा जाना चाहिए कि इसके आधारभूत संरचना में कोई चेंज नहीं किया जा गया हो। लेकिन आधारभूत संरचना क्या है इस पर Supreme Court ने अभी तक कुछ भी नहीं कहा है और सिर्फ और सिर्फ ये बातें होती है कि संविधान की आत्मा के साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती। अब संविधान की आत्मा है क्या? क्योंकि अगर संविधान की आत्मा हम प्रियम्बल को माने, प्रस्तावना को माने, तो भी उसमें संशोधन किया गया है और वो संशोधन इंदिरा गांधी की सरकार के समय ही किया गया है, जब प्रियम्बल में, प्रस्तावना में सेकुलर शब्द जोड़ा गया था। जहां तक फंडामेंटल राइट्स की बात की जाती है कि अगर मौलिक अधिकार को संविधान की आत्मा के तहत रखा जा सकता है तो वो मौलिक अधिकार में भी चेंजेज किए गए हैं, उसमें भी संशोधन किया गया है। जब संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से बाहर निकाला गया था, क्योंकि संपत्ति का अधिकार जब मौलिक अधिकार के अंदर था तो उस समय कई विवाद पैदा हो गए, उसमें कई मामले कोर्ट में आने लगे जब जमींदारी व्यवस्था का उन्मूलन किया गया। जमींदारी की व्यवस्था के उन्मूलन के तहत जब जमीनों पर कब्जा सरकार की हुई, उसका रीडिस्ट्रीब्यूशन हुआ, तो उस समय कई जमींदार सारे के सारे Supreme Court में पहुंच गए। जो जमीन के मालिक थे वो Supreme Court में चले गए कि भाई हमारा ये मौलिक अधिकार है संपत्ति का, हमें अपनी संपत्ति को अपने पास रखना है, सरकार इसके खिलाफ कार्रवाई कैसे कर सकती है। लेकिन इसीलिए उसको हटाकर वहां से 300 ए में लाया गया, क्योंकि संपत्ति का अधिकार अधिकार तो रहेगा लेकिन मौलिक अधिकार नहीं रहेगा। मौलिक अधिकार हो या राज्य के नीति निषेधक तत्व हो या फिर प्रियम्बल हो, सब तो अलग-अलग समय में उसमें संशोधन किए गए हैं। लेकिन न्यायपालिका की उस व्यवस्था के तहत क्या कहा जा सकता है कि कॉलेजियम व्यवस्था में सुधार नहीं किया जाएगा, या किस नियम के तहत कॉलेजियम लाया गया? यही बात उपराष्ट्रपति ने भी उठाई, यही बात कानून मंत्री भी बार-बार कह रहे हैं कि कॉलेजियम व्यवस्था के बारे में तो बताइए कि आप ये जो कॉलेजियम सिस्टम लाए हैं वो संविधान के किस अनुच्छेद के तहत है, कैसे संवैधानिक माना जा सकता है, क्योंकि आपने NJAC एक्ट को तो खारिज कर दिया, वो आपने बेसिक स्ट्रक्चर की बात कही, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर में भी ये व्यवस्था जोड़ने में संविधान में जोड़ा गया है, क्या किसी संसद के प्रस्ताव में है, संसद ने इसे पारित किया है, या फिर खुद से ही आपने निर्धारित कर लिया कि पांच जज मिलके दूसरे जजों की नियुक्ति करेंगे, सरकार की इसमें कोई भूमिका नहीं होगी, क्योंकि इस कॉलेजियम व्यवस्था के तहत जिन जजों की नियुक्ति की गई है उसमें बार-बार यह दिखाया गया है कि सुपरमेसी वंशवाद की है, जजों के बच्चे जज बन रहे हैं, सामान्य लोगों को मौका नहीं मिल रहा है। जस्टिस चंद्रचूड़ को जब जज बनाया गया था उस समय का भी मामला सामने आया और जब इन्हें सीजेआई बनाया गया तो उसके खिलाफ भी दिल्ली हाई कोर्ट में पीआईएल दायर किया गया है कि उस प्रक्रिया में खामियां थी। हालांकि दिल्ली हाई कोर्ट ने साफ तौर पर इसे इनकार कर दिया और पांच मिनट के अंदर यह मामला खारिज कर दी गई। उनकी बात भी नहीं सुनी गई कि वो क्या कहना चाहते हैं कि उस प्रक्रिया में क्या बदलाव किया गया था, और जिनके पिता खुद Supreme Court के चीफ जस्टिस रह चुके हैं उनके बेटे को Supreme Court तक पहुंचाना और वहां सीजेआई बनाने की प्रक्रिया में क्या-क्या कमियां हैं। ये कोर्ट में अलग-अलग मामलों की सुनवाई होती है। सरकार के बारे में कोई भी पीआईएल हो झट से उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है, चाहे उसका मोटिव अलग-अलग ही क्यों ना हो। लेकिन जब Supreme Court में जज और चीफ जस्टिस की नियुक्ति की प्रक्रिया के ऊपर सवाल उठाया गया और हाई कोर्ट में याचिका दायर की गई तो उस पर सुनवाई क्यों नहीं की गई? क्योंकि अगर उस पर चर्चा होती तो उसमें पता चलता कि जिस कॉलेजियम व्यवस्था के तहत यह किया जा रहा है उस कॉलेजियम व्यवस्था के संवैधानिकता पर भी सवाल उठ सकता है। और अब यह सवाल उठ रहा है। सरकार ने साफ कह दिया है कि गवर्नमेंट का एक नॉमिनी भी होगा और जो कॉलेजियम के उस शॉर्ट लिस्ट करने की प्रक्रिया में शामिल होगा और वो सब मिलकर ये तय करेंगे कि किन जजों की नियुक्ति की जानी चाहिए और जो भी जज नियुक्त किए जाएंगे उनके पूरे बैकग्राउंड के बारे में जानकारी होनी चाहिए, उनके जानकारी नेट पर भी अवेलेबल होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि Supreme Court के वेबसाइट पर जाएं और वहां पर जजों की लिस्ट हो तो उसमें लोगों को सिर्फ इस बात की जानकारी हो कि ये जज साहब कब रिटायर होंगे और कब इन्होंने ज्वाइन किया था, इनके बैकग्राउंड के बारे में कोई जानकारी नहीं हो, इनके पिता क्या करते थे, इनके घर में कौन-कौन वकील थे, या फिर इनकी पढ़ाई कैसी हुई है, इन्होंने किन-किन मामलों में वकील रहते हुए पैरवी की है और कहां से इन्फ्लुएंस हो सकते हैं, इनके बैकग्राउंड की भी जानकारी होनी चाहिए। इसके लिए जजों को फॉर्म भरना पड़ेगा और वो फॉर्म दिया जाएगा जिसमें अपने डिटेल दें और उसके बारे में सारी की सारी जानकारी हो, यानी कि नियुक्ति में भी ट्रांसपेरेंसी हो और जज साहब के बैकग्राउंड के बारे में भी ट्रांसपेरेंसी हो, पूरी तरह से निष्पक्ष और ट्रांसपेरेंट तरीके से उनके बारे में जानकारी सब कुछ सरकार के पास भी उपलब्ध होनी चाहिए और लोगों के पास भी होनी चाहिए। ये सारा का सारा मामला अब इस मोड़ पर आ गया है कि अब कॉलेजियम व्यवस्था ध्वस्त होने वाली है, क्योंकि सरकार अडिग है। सरकार भी ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि आप एक जज का नाम तीन-तीन बार रिकमेंड करें, जबकि सरकार उसे रिजेक्ट करने की कोशिश कर रही है। यहां तक कि Supreme Court में जब प्रमोशन होता है हाई कोर्ट से, तो उस समय भी 22 जजों का जब सूची बनाई गई, उसे रिजेक्ट किया गया, सरकार ने रिजेक्ट कर दी, तो उसमें से 11 जज जो थे दूसरी बार के रिकमेंडेशन में वही जज आ गए जिनको सरकार ने पहले रिजेक्ट कर दिया था। 9 जज ऐसे थे जिनका तीन-तीन बार रिकमेंडेशन किया गया। वही नहीं, यहां तक कि एक जज का तो तीसरी बार, चौथी बार रिकमेंडेशन किया गया, और ये रिकमेंडेशन सिर्फ एक साल के अंदर नहीं, 2019 से 2023 तक 4 सालों तक Supreme Court रिजिड है। जो भी कॉलेजियम में आते हैं वो तैयार होते हैं कि उनको तो लाना ही लाना है। ये रिजिडिटी किस आधार पर है? क्या हिंदुस्तान में प्रतिभा की कमी हो गई है? क्या वकीलों की और सामान्य परिवार में जन्मे वकीलों की कमी हो गई है जो कानून के जानकार हों, एक्सपर्ट हों और उनकी एक्सपर्टीज का इस्तेमाल प्रतिभा के आधार पर किया जाए, न कि जजों से किसकी ज्यादा मेल जोल है, किनके ऊपर ज्यादा ध्यान जाता है इस आधार पर। तो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया बेकार है और इसे खत्म करना जरूरी हो गया है, जिस पर मोदी सरकार जल्द ही एक्शन लेने वाली है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।